अस्सलाम वालेकुम welcome back to my another blogs. कैसे मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो अभी सुबह का छः बज रहा है और एरम का आज फ़र्स्ट डे स्कूल है, बहुत एक्साइटेड भी है। वेकेशन के बाद आज फ़र्स्ट डे स्कूल है, बहुत मुश्किल से उठी है। वेकेशन जब हो जाता है तो बच्चे लोग को आदत पड़ जाता है देर तक सोने का, तो फ़र्स्ट डे में बहुत प्रॉब्लम होता है उठने में। और रात में पूरा तैयारी करके सोई थी कि सुबह स्कूल जाना है, पर सुबह उसका नींद ही नहीं खुल रहा था। फिर मैं बोली एरम स्कूल लेट हो जाएगा तो वो जल्दी से उठी। इतना ठंडा है कि बड़ों लोग को नहीं मन करता है बिस्तर से निकलने का, खैर ये बच्चा है। और ख़ासकर सुबह में इतना ठंडा पड़ रहा है कि एरम जो है टोपी और स्वेटर पहन के ही बरस कर रही है। तो मैं उसको पानी दे दी हूँ गर्म करके, वो बरस कर रही है और मैं वहाँ यहाँ पे उसका टिफ़िन पैक कर रही हूँ। मैं एरम को टिफ़िन में मैगी बना कर दे रही हूँ आज, और खजूर उसके साथ रख दूँगी और थोड़ा चॉकलेट था वो और बिस्कुट रख दूँगी। उसको ज़्यादा टिफ़िन खाना पसंद नहीं है, वो मैगी तो खा लेगी पर खजूर पक्का वो छोड़ के आएगी, खजूर खाना पसंद नहीं करती है वो। मैं फिर भी दे दी हूँ कि जब उसको जो मन करेगा खा लेगी। वो सुबह सुबह कुछ खाना खा कर जाती नहीं, इसीलिए मैं ये सब दे दी हूँ। एरम ज़्यादा खाती नहीं है, मगर जो है बाहर रहेगी तो उसको भूख लगेगा तो ये सब रख दी हूँ, जो मन करेगा वो खा लेगी। और यहाँ पे उसको नॉर्मल मैं बोतल दे रही हूँ, वो बोतल नेक्स्ट टाइम जो है स्कूल में ही छोड़ दी थी। एरम यहाँ पे ड्रेस व्रेस पहन के रेडी हो गई है, मैं सिर्फ उसका हेयर बना दूँगी, तो उस, उसके बाद उसके पापा को उठाऊँगी तो वो लेकर जाएंगे स्कूल। तो यही मैं उसका हेयर बना रही हूँ। बहुत छोटा बाल है, इधर से पकड़ो तो उधर से छूटता है। एरम को लॉन्ग हेयर का बहुत शौक़ है, इसीलिए मैं अब उसका बाल नहीं कटवाऊंगी, उसको छोड़ दूंगी बढ़ने के लिए। और सुबह सुबह इतना ठंडा पड़ रहा है कि एरम को इतना ठंडा लग रहा है कि वो हीटर के पास से पैर हटा नहीं रही है। ठंडा में खासकर बच्चों लोग को बहुत प्रॉब्लम हो जाता है, वो वो भी School going किड्स लोग को तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। सुबह सुबह उठकर तैयार हो और स्कूल जाने पड़ता है। और एरम का तो साढ़े छः बजे स्कूल है, पर उसको मैं छः बजे उठा देती हूँ। उसके बाद से मैं नहीं उठाती हूँ, हस्बैंड उठाते हैं। मैं तो खुद तीन बजे सोती हूँ तो मेरा खुद नींद नहीं खुलता है, तो इसके पापा ही उठा देते हैं हम दोनों को, और उसके बाद खुद सो जाते हैं। मैं इसको रेडी करती हूँ, उसके बाद फिर तो एरम रेडी हो जाती है तो फिर हस्बैंड को उठाती हूँ तो वो स्कूल लेकर जाते हैं। तो एरम को स्कूल छोड़ने के बाद मैं सो जाती हूँ। तो मैं उठी थी फिर भी अंधेरा था, ये सुबह का दस बज रहा है। तो यहाँ पे मैं नाश्ता बनाने जा रही हूँ। तो आज मेरे किचन में बन रहा है आलू का रोटी, वो भी मैं आटा के साथ ही इसको गूंदूँगी। तो आटा ले ली हूँ चार कप, उसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच ऐड की हूँ और आधा किलो आलू इस बॉईल करके इसको अच्छे से मैश करके मैं इसमें ऐड कर दी हूँ एक चम्मच तेल और एक चुटकी जो है मंगरेला इसमें ऐड कर दी हूँ टेस्ट के लिए। इसको अच्छे से हाथ से मिक्स कर लूँगी, उसके बाद जब लगेगा थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको गूंदना है। और धनिया का जो है पत्ता ऐड करना है, उसका डंठल ऐड नहीं करना है तो उसको बारीक काट करके धनिया पत्ता का डंठल ऐड नहीं कर रही हूँ, उसका पत्ती ऐड कर रही हूँ। डंठल ऐड करूँगी ना तो जब रोटी बेलूँगी तो रोटी जो है फटने लगेगा। तो इसीलिए सिर्फ़ यहाँ पे मैं धनिया पत्ती ऐड की हूँ और उसके बाद एक सॉफ्ट सा डो बना लूँगी इसका। चलिए चलते हैं इसके कुकिंग की तरफ़। तो अम्मी यहाँ पे बेल रही है और मैं सेकूँगी। तो अम्मी हमको दिखा रही है इसका पेड़ा कि कितना बड़ा रहेगा। तो इसका पेड़ा थोड़ा छोटा ही रहेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं, क्योंकि ये तो खुद ही आटा इसके साथ मिला हुआ है, ज़्यादा मोटा मोटा रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, आटा आटा लगेगा। तो पतला पतला बनने से बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो यहाँ पे तवा गर्म हो गया था, हम इस पर रख रही है, मैं इसको तलूँगी। वो भी सरसों के तेल में मैं तल तल रही हूँ उसको। तो इसी तरह मैं आलू के सारे रोटी बना लूँगी। मेरे से ये रोटी फूलता नहीं, आपसे फूलता ये नहीं है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये एकदम सॉफ्ट सी रोटी बन गई है और इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता है। तो ये है दोपहर का टाइम। दोपहर के टाइम में बना था आलू का चोखा, बैंगन का चोखा, टमाटर का चोखा और मटर का घुगनी। अभी सीज़न है मटर का तो मटर का घुगनी बन रहा है। और यहाँ टमाटर वाली दाल, यहाँ पे सलाद के साथ हम लोग करेंगे अपना लंच विथ अचार के साथ। के वक्त में आज अम्मी बना रही है कचौड़ी और मैं बना रही हूँ जलेबी। तो ये जलेबी है, इंस्टेंट बन जाने वाली जलेबी। इसमें सब कुछ इंग्रेडिएंट्स सब मिक्स है। सिर्फ इसको जो है इसका जितना मेज़रमेंट सब दिया हुआ है उसी मुताबिक इसमें पानी ऐड करके इसका पेस्ट बना लेना है और उस डब्बा में भरकर आप इसको बना लीजिए। तो इसमें सब कुछ दिया हुआ है। मैं इस बोतल की मदद से ही इसमें मेज़रमेंट करके पानी ले रही हूँ कि मेज़रमेंट के लिए अभी मेरे पास कुछ था नहीं। तो एकदम तेल जो है खूब अच्छा से गर्म होगा तो इसमें ऐड करना है। मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ तो ये जलेबी टेढ़ी मेरी तो है ही है और भी टेढ़ी हो गई है।
इस यहाँ पे मैं सेकंड टाइम बनाई तो थोड़ा सा अच्छा बन गया था। और यहाँ पे मेरी ननद जो है इसको सीरा में डीप कर रही है। तो अम्मी कचौड़ी बनाई थी तो उसके साथ कचौड़ी जलेबी हम लोग यहाँ पे खा रहे हैं।
तो ये वाली कचौड़ी अम्मी सूजी और मटर से बनाई है। सूजी का जो आटा गूंदी थी और मटर का पेस्ट बना के इसमें ऐड करके जो है बनाई है। और ये शाम का वक्त था, हम लोग जब कचौड़ी jalebi खा लिए थे तो रजाई में आराम फरमा रहे थे। तो ये मौसम ठंडा में तो काम करने का तो दिल बिल्कुल भी नहीं करता, पर आराम करने का पूरा पूरा मन करता है। तो इसी तरह शाम गुजर रही है। आप लोग कैसी गुजर रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे अनम जो है फ़र्स्ट टाइम खा रही है। फ़र्स्ट टाइम जो है उसको अब तो पता नहीं कैसे खाया जाता है। तो वो देखिए किस तरह से अपने मुंह में तक ले जाती है खाना। तो ये एरम अपने लिए चॉकलेट लाई थी, तो इसको अनम को दी है कि वो खा रही कि नहीं। तो वो कोशिश कर रही है मुंह में लेने के लिए, तो लेने पा रही कि नहीं, देखिए चलते हैं देखते हैं आगे। तो उसको अभी पता नहीं कैसे खाया जाता है, तो वो अभी कोशिश ही कर रही है। और यहाँ मुंह तक पहुँच गया था तो टेस्ट अच्छा लगा तो वो खा रही है। हेरम भी हैरान है कि वो भी खाने लगी है।
ऐसी हैप्पी वाली इवनिंग के साथ मैं करती हूँ अपनी वीडियो का एंड। अपना रखिएगा बहुत बहुत ख्याल और हमें रखिएगा दुआओं में याद। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।